वाले हैं Electricity class 10 का जो है फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर है, तो हमें पता होना चाहिए Electricity क्या होती है। आपको पता होगा जो हमारे घर पे फ़ैन है, फ्रिज है, टीवी है, ये सब किससे चलते हैं? Electricity से। Electricity से बाकी चीज़ें, बाकी अप्लायंसेस भी चलती हैं और जो ट्रेन है, मेट्रो है, वो भी किससे चलती है? Electricity से। इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है it is an important source of energy in modern times. तो ये आज के ज़माने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गई है Electricity, ठीक है। और Electricity में क्या होते हैं, दो टाइप्स के चार्ज होते हैं। कितने टाइप्स होते हैं? दो टाइप्स के चार्ज होते हैं। एक हमारा होता है पॉजिटिव चार्ज और एक होता है हमारा नेगेटिव चार्ज, ठीक है। इसे हमें पता कैसे चला कि ये पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं? तो पहले ज़माने में क्या होता था, जो उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, उन्होंने क्या करा, ग्लास रोड को क्या करा, सिल्क रोग सिल्क क्लोथ से क्या करा, रब करा। रब करने पे क्या आता है, इस पर पॉजिटिव चार्ज आता है। इसको जब पेपर के पास ले गए तो वो अट्रैक्ट करने लगा इसको। सेम उन्होंने एक इबोनिट रोड के साथ करा। इबोनिट रोड जो होती है ना, वो होती है हमारी रबड़ की होती है, हार्ड रबड़ होता है। इबोनिट रोड जो होती है हमारी, वो हार्ड रबड़ होता है। इसे भी उन्होंने क्या करा, सिल्क क्लोथ के साथ रब किया और ये भी क्या करा, पेपर को अट्रैक्ट करने लगा। तो इसमें क्या पता चलता है कि जो हमारा ग्लास रोड पे था वो हमारा क्या था, पॉजिटिव चार्ज था, बट जो यहाँ पे रो जो इबोनिट रोड पे था वो हमारा क्या था, नेगेटिव चार्ज था। बट यहाँ पे दोनों क्या कर रहे हैं, पेपर को अट्रैक्ट कर रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो पेपर है उस पर क्या न्यूट्रल चार्ज है, तो ये अपोज करता है। इंडक्शन एक थी, ये क्या करता है, अपोज करता है उसके चार्ज को। मतलब यहाँ पे अगर पॉजिटिव चार्ज है तो यहाँ पे जो जो न्यूट्रल है इस पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज आगे आ जाता है, जिसकी वजह से ये अट्रैक्ट करने लगता है। सेम यहाँ पे क्या था, इस पर नेगेटिव चार्ज था तो जो पेपर के पॉजिटिव चार्ज है वो आगे आ जाते हैं इंडक्शन की वजह से और ये अट्रैक्ट करता है। तो ये दोनों अगर चार्ज, ये दोनों अगर आपस में करेंगे तो ये दोनों भी अट्रैक्ट होंगे, क्योंकि ये पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। तो पहले के कन्वेंशन में हमें पता चला था कि दो टाइप्स के चार्ज होते हैं, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज। अब बढ़ लेते हैं हम इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी के बारे में। Important property of electric charges. तो यहाँ पे क्या बोला है, अपोजिट चार्जेस जो होते हैं, अपोजिट चार्जेस क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं आपस में। जैसे कि मैंने बताया पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज क्या करेंगे, आपस में अट्रैक्ट करेंगे। बट सिमिलर चार्जेस क्या होते हैं, जो नेगेटिव पॉजिटिव होते हैं, सिमिलर चार्जेस सॉरी, जैसे कि नेगेटिव नेगेटिव हो गए और पॉजिटिव पॉजिटिव, तो ये क्या करेंगे, ये आपस में रिपेल करेंगे एक दूसरे को। क्या करेंगे, रिपेल करेंगे। जैसे हमारा मैग्नेट करता था नॉर्थ नॉर्थ पोल को और नॉर्थ साउथ पोल को अट्रैक्ट करता था, एक तरह से ये मैग्नेट के तरीके है, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ।